अब ये पार्टी हम लोगों को नसीयत देगी ये कत्ताई स्विकार हैं हम लोगी चिंता में वो क्यों दूबले हो रहे हैं उन्हें अपनी चिंता करनी जाई हैं अब जनता ने साड़कपर उन्हें फिर से एक बार छोड़ दिया है नमस्कार आप देख रहे हैं लाइफ सेडीस में हूँ आपके साश शिवम बिहार में महागडबंदन की हार के बाद कल राजत के तरफ से समिच्छा बैठक बुलाई गई थी जिसमें निता प्रतिबक्स देरसी जादव ने अपने निताओं को या निर्देश दिया था कि 2021 मे कभी भी चुनाव हो सकता है इसको लेकर जब हमने जेडियू के परवक्ता राजीव रंजन से बात की तो उनका क्या कुछ कहना है पहले आप वो सुने लेके चुनाव के पहले तो चुनाव जीतने की लगातार वो बातें करते रहे अब जनता ने सड़क पर उन्हें फिर से गड़वंदन है इस गड़वंदन में किसी दरार की कोशिस अगर वो ढूंड रहे हैं मुझे लगता है उनको नाकाम्याबी हासिल होगी बजाए इसके कि वो हमारे आलायंस के बिखरने और हमारी सरकार के पतन का इंतजार करें उन्हें अपने पार्टी के अंदर के और समय समय पर वो राज्य की सिमाओं के बाहर तब आये जाते हैं जब बिहार गंबीर संकट के दौट से गुजर रहा होता है इसलिए उन्हें अपनी चिंता करनी चाहिए अपनी पार्टी की चिंता करनी है जिसका नहीं हुआ हम लोगी चिंता में वो क्यों दूबले हो रहे हैं उन्हें अपनी चिंता करनी जाहिए सौ साल से पुरानी पार्टी अलग अलग राजिमें किसी न किसी दल के पिछला गुपन से वह उबर नहीं पार रहा है रावुल गांदी का विकल डूण नहीं पा रहे हैं दास्ता का संसकार इतना प्रबल है कि कोई नेता अगर वहां वन्सवाद के खिलाफ अगर अप्रत्यक्ष रूप से भी कहीं कुछ करता दिखता है तो उस पर गाज गिर जाती है अब ये पार्टी हमलों को नसियत देग अब ये दावा कर रहे हैं कि बिहार में अधिए की सरकार नहीं चलने वाली लगतार यहीं पहार में फिर से विधान सभा कर चुनाऑया हो सकता है अब ये तो देखने वाली बात होगी कि नेता प्रतिपक स्विजादव कि ये बात कितनी सचाई में बदलती है तब तक के लिए आप बने रहे हैं हमारे साथ अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ने किया है तो जल से जल सब्सक्राइब कर ले धन्यवाद अब ये पार्टी हमलों को नसीयत देगी ये कत्ता ही स्विकार देगी हमलों की चिंता में वो क्यों दूबले हो रहे हैं उन्हें अपनी चिंता करनी जाईए अब जनता ने साड़क पर उन्हें फिर से एक बार छोड़ दिया है